Civil, Civil, Civil के मीनिंग को ध्यान से समझिएगा। Civil का अर्थ होता है असैनिक, यानी जो सैनिक ना हो, यानी जो आम नागरिक हैं उनको भी Civil या सिविलियन कहते हैं। गैर फौजी यानी जो फौजी ना हो। दीवानी, दीवानी का मीनिंग मैं आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ। ये वो दीवा, वो उसका दीवाना है या वो उसकी दीवानी है, ये वो वाला दीवानी नहीं है। इससे पहले इसके बाकी मतलब जान लेते हैं। नागरिक, नगर या राष्ट्र का मानव समाज संबंधी या व्यवहार विषयक। अब आते हैं दीवानी और फौजदारी पर। दो तरीके के मुकदमे आप सुनने को मिलते हैं आपको। एक मुकदमे होते हैं जो दीवानी मुकदमे होते हैं, यानी जो केस होते हैं जो अदालत में, वो दीवानी केस होते हैं और यानी Civil केस होते हैं। Civil जज या Civil केस आपने सुना होगा। जो दूसरे केसेस होते हैं वो आपराधिक या फौजदारी के मामले होते हैं, जिन्हें इंग्लिश में क्रिमिनल केस भी कहा जाता है। तो सबसे पहले दीवानी केस के बारे में मैं आपको बताता हूँ। दीवानी मामला वह मामला होता है जिसमें संपत्ति संबंधी या पद संबंधी अधिकार विवादित हो, यानी कि जैसे कोई भी किसी के पद से संबंधित या अधिकार से संबंधित जो मामले होते हैं या प्रतिष्ठा से संबंधित या धर्म के मामले के जो मामले होते हैं या धार्मिक कामों या कृत्यों के जो मामले होते हैं वो दीवानी मामले होते हैं। जैसे पति पत्नी का जो आपसी विवाद है वो एक तरीके से दीवानी मामला है, लेकिन जैसे ही उसमें मारपीट शामिल हो जाती है या उस तो वो एक आपराधिक मामला बन जाता है। यानी कि जब कोई दंडनीय अपराध कोई व्यक्ति करता है, उस पर कोई मुकदमा चलता है तो उसको आपराधिक या फौजदारी का मामला कहते हैं, या यानी क्रिमिनल केस कहते हैं। जैसे कि चोरी, डकैती, मारपीट, बलात्कार या हत्या जैसे जो मामले होते हैं वो आपराधिक यानी फौजदारी के मामले होते हैं। इसको इन सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। He left the army and resumed civil life. उसने सेना छोड़ दी और नागरिक जीवन फिर से शुरू किया। Many civil cases can be settled out of court. कई दीवानी मामलों को अदालत से बाहर सुलझाया जा सकता है।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।